नमस्कार, नहीं welcome you world affairs. मैं हूं prashant dhawan. अगर आपने World Affairs को सब्सक्राइब नहीं किया है तो subscribe to world affairs now. Recently देखा गया कि यूएसए ने ये कहा है कि इंडिया को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, pakistan की जो डील है f-16 fighter jet की, ये इंडिया के इंटरेस्ट को हर्ट नहीं करेगी। उसके अलावा यूएसए की तरफ से कई इनके जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट ने यह भी बताया कि आप अगर इतिहास देखो तो आपको बहुत से इंसिडेंट्स दिखेंगे जहां पर pakistan ने अपनी एयरफोर्स का इस्तेमाल आतंकवाद के खिलाफ किया है। अब ये जो सारा टॉपिक है इसके बारे में सबसे पहले मैंने कुछ दिन पहले वीडियो बनाई थी जहां पर मैंने आपको बताया था कि डोनाल्ड ट्रंप के टाइम से जो चलती आई हुई एक स्ट्रेटजी थी यूएसए की कि pakistan की मिलिट्री को कहीं से भी us हेल्प नहीं करेगा, इस पॉलिसी को बाइडन ने तोड़ा और pakistan के लिए अनाउंस कर दिया एक 450 मिलियन डॉलर का एफ सिक्सटीन पैकेज। अब हालांकि us यहाँ पर कह रहा है कि देखिए ये सब हम pakistan के लिए फ्री में नहीं कर रहे, pakistan को अपनी जेब से 450 मिलियन डॉलर पे करने होंगे, उसके बदले में हम इनके जो f-16 fighter jet है इनकी सर्विसिंग मेंटेनेंस करेंगे। बट इंडिया में ऑब्वियसली आपने देखा होगा बहुत से आर्टिकल्स पब्लिश हुए जहां पर यह लिखा हुआ था कि यूएसए ने अब अचानक से pakistan की हेल्प जो करनी स्टार्ट कर दी है मिलिटरीली, क्या ये इंडिया को सजा देने के लिए कर रहा है us कि हम लोगों ने रशिया से ऑयल परचेज किया, रशिया से रिलेशंस खराब नहीं किए, तो इसकी वजह से us ये सब कर रहा है। और उसके अलावा आप जान के हैरान होंगे, मगर इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से भी बहुत बार क्वेश्चन गए यूएसए को कि अचानक से क्या हुआ, आपने pakistan को लेकर अपनी नीति चेंज क्यों कर दी, आप pakistan के जो f-16 विमान है 75 f-16 विमान, इनकी मेंटेनेंस करने को राजी क्यों हो गए। ना इसके रिप्लाई में यूएसए के एक बहुत ही बड़े डिप्लोमेट है डोनाल्ड लू, इन्होंने ये कहा है। Now by the way ये यहाँ पर फोटो है डोनाल्ड लू की, बहुत ही फेमस फिगर है इंडिया pakistan में। इमरान खान जो काफ़ी बार कहते हैं ना कि यूएसए की तरफ से कोई चिट्ठी आई है जिसने मेरी सरकार गिरा दी, तो जो चिट्ठी की ये बात करते हैं इमरान खान के हिसाब से ये डोनाल्ड लू ने ही लिखी थी। और डोनाल्ड लू ने ओवर the years आप देखोगे इंडिया को बहुत बार विजिट किया है, ये ओपनली कह चुके हैं कि इंडिया एक ग्लोबल सिक्योरिटी पावर है यूएसए के हिसाब से। तो डोनाल्ड लू ने ही pakistan US f-16 deal के बारे में ये कहा कि देख, मैंने बहुत सी कंसर्न सुनी है इंडियन गवर्नमेंट की तरफ से, और यहाँ पे मैं एक बात क्लियरली कह दूं कि ये जो डील हुई है ना 450 मिलियन डॉलर्स की, ये pakistan के f-16 fighter jet की सेफ्टी मेंटेनेंस प्रोग्राम का पार्ट है। इसके अंडर हम कोई नया वेपन pakistan को नहीं दे रहे, कोई नया वेपन सिस्टम, कोई नई कैपेसिटी pakistan को हम प्रोवाइड नहीं करने वाले। तो ये यूएसए का कहना भी के लिए है कि ये एक सेल है, इसको आप असिस्टेंस के रूप में मत देखिए। मगर ये भी अजीब बात है, पहले तो us सेल भी नहीं कर रहा था, अब ये यहाँ पर सेल पर तो आ गए हैं। देखिए डेफिनेटली यूएसए ने अपना स्टांस तो चेंज किया है, इस बात से कोई भी आर्ग्यू नहीं कर सकता। उसके बाद यूएसए में बहुत सारे थिंक टैंक्स हैं, वो इंडिया की जो रिपोर्ट्स हैं उनको काउंटर करने के लिए कह रहे हैं कि इंडिया ये नहीं कह सकता कि pakistan ने f-16 को आतंकवादियों के खिलाफ यूज नहीं किया। अब एक एग्जांपल हमारे सामने है 2012 का ही आपको पता होगा, अप्रैल 2022 में pakistan की एयरफोर्स ने एयर स्ट्राइक्स किए थे अफगानिस्तान में। ये बात इंडिया में हम लोग भूल गए हैं, अफगानिस्तान में लोग नहीं भूले, क्योंकि 47 सिविलियंस मारे गए थे। pakistan की एयरफोर्स ने कोशिश करी इनके हिसाब से, pakistan के हिसाब से, कि ये आतंकवादी मारेंगे, मगर इन्होंने मार दिए सिविलियंस। और जो इमेजेस सामने आई वहाँ से साफ दिख रहा था कि औरतें मरी हैं यहाँ पर, बच्चे मारे गए हैं, और इस वजह से पूरे अफगानिस्तान में हमने देखा कि pakistan की तरफ गुस्सा बहुत ज़्यादा था। और ये गुस्सा आपने देखा होगा रिसेंटली जो एशिया कप का मैच हुआ है अफगानिस्तान pakistan में, वहाँ पर भी दिखा। आपने नोटिस किया होगा मैच खत्म होने के बाद अफगानिस्तान के जो फैंस हैं उन्होंने लिटरली पीटना स्टार्ट कर दिया था pakistan के फैंस को। इतनी एनिमोसिटी आपको इंडिया pakistan के मैचेस में भी नहीं दिखेगी। तो us के जियोपॉलिटिकल एनालिस्ट कह रहे हैं कि चाहे यहाँ पर pakistan एयरफोर्स से गड़बड़ हो गई, मारना चाहते थे आतंकवादियों को, मार दिया सिविलियंस को, मगर ये एक एग्जाम्पल है कि बिल्कुल pakistan की एयरफोर्स यूज़ करती है अपने fighter jets को आतंकवादियों पर एयर स्ट्राइक्स करने के लिए। उसके अलावा us यहाँ पर यह भी कह रहा है कि आप अगर 2008 तक की हमारी रिपोर्ट्स पढ़ोगे तो वहाँ पे आपको पता लगेगा कि अलकायदा को भी काफ़ी बार pakistan की एयरफोर्स ने टारगेट किया है उन पर बॉम्बिंग करने के लिए। नाउ इस पर कोई ऑफिशियल डॉक्यूमेंट डेटा मुझे कहीं मिला नहीं, ये us डिपार्टमेंट ऑफ स्टेट की कुछ स्टेटमेंट्स में ही लिखा हुआ है कि pakistan ने बॉम्बिंग करी थी अफगानिस्तान के आसपास के इलाकों में और यूएसए के हिसाब से pakistan ने कई आतंकवादी मारे थे। और us यहाँ पर यह भी कहता है कि ये जस्टिफाई करता है F-16 fighter jet sale को टू pakistan. अब ये तो जी है यूएसए का वर्जन कि देखो कभी-कभी करता तो है pakistan यूज़ अपने fighter jets को, तो इंडिया को चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, हमारा केस जेन्युइन है, हम pakistan के साथ मिलकर रीजन में आतंकवाद को ख़त्म करने की कोशिश कर रहे हैं। अब मगर इंडिया में जो हमारे पूर्व एम्बेसडर्स रह चुके हैं, फॉर एग्जाम्पल जी पार्थसारथी साहब, इनको आपने काफ़ी बार राज्यसभा में देखा होगा, इनको आपने काफ़ी बार राज्यसभा टीवी में देखा होगा और वेरियस जियोपॉलिटिकल टॉक्स में बात करते हैं। ये इंडिया के एम्बेसडर रह चुके हैं टू pakistan और वेरियस और कंट्रीज में सर्व कर चुके हैं। तो इन्होंने कहा है, इनका ये ओपिनियन है कि ये जो us ने किया है ये शरारत है, ये चाहते हैं कि ये pakistan एयरफोर्स को थोड़ा सा एज दे दे ताकि Pakistan air force Indian air force को मैच कर पाए। रिसेंटली इंडिया ने जो एस फोर हंड्रेड एक्वायर कर लिया है, रफाल fighter jet एक्वायर कर लिए हैं, इस सब की वजह से pakistan एयरफोर्स में नर्वसनेस है। तो थोड़ा सा बैलेंस करने के लिए us हेल्प कर रहा है pakistan की एयरफोर्स की। और पार्थसारथी साहब का जो यहाँ पे तर्क है इसको हम इग्नोर नहीं कर सकते, क्योंकि पहली बात तो आप हिस्ट्री पढ़ोगे ना कि किस तरीके से यूएसए ने F-16 fighter jet दिए pakistan को, तो आप जेन्युइनली शक करोगे यूएसए की इंटेंशंस के बारे में। हुआ यहाँ पर क्या कि 1980s की शुरुआत में यूएसए के उस वक्त के प्रेसिडेंट थे रोनाल्ड रेगन। यहाँ पर आप देख पाओगे आइकॉनिक फोटो है व्हाइट हाउस की। ये उस वक्त के US प्रेसिडेंट रोनाल्ड रेगन और ये यहाँ पर खड़े हैं जियाउल हक। ये उस वक्त के pakistan के आर्मी चीफ थे जिन्होंने सिविलियन गवर्नमेंट को हटाकर खुद की सरकार बना ली थी pakistan में। और ये देखिए जियोपॉलिटिकली एक ऐसा टाइम था जब us pakistan बहुत ज़्यादा करीब थे, क्योंकि अफगानिस्तान में आके बैठ गया था यूएसएसआर और यूएसए चाहता था pakistan की हेल्प यूएसएसआर को अफगानिस्तान से निकालने के लिए। तो उस वक्त रोनाल्ड रेगन ने प्रस्ताव रखा कि क्यों ना हम एफ सिक्सटीन जो है fighter jet ये दे दे pakistan को। नाउ अब प्रॉब्लम ये थी कि यूएसए में ही कई जो इनके जियोपॉलिटिकल थिंकर हैं, जो इनके मेंबर ऑफ पार्लियामेंट है, ये खड़े हो गए। उन्होंने कहा कि देखिए एफ सिक्सटीन से कल को pakistan अगर न्यूक्लियर बॉम्ब यूज़ करना स्टार्ट कर देता है, न्यूक्लियर बॉम्ब्स ड्रॉप करता है, तब हम क्या करेंगे? ये एक बहुत ही बड़ा कंसर्न है हमारे लिए। और उस वक्त बात भी चल रही थी कि pakistan सीक्रेटली एक न्यूक्लियर वेपन्स प्रोग्राम पर काम भी कर रहा है। रोनाल्ड रेगन ने कहा कि मुझे pakistan पे पूरा भरोसा है, pakistan कभी न्यूक्लियर वेपन्स नहीं बनाएगा, और इन्होंने एडवोकेट किया कि बिल्कुल pakistan को F sixteen fighter jet मिलने चाहिए। इवेंचुअली कुछ डिले के बाद pakistan को यूएसए ने F sixteen fighter jet दे दिए, मगर ये इंश्योर किया कि pakistan इन F sixteen fighter jet से कोई न्यूक्लियर बॉम्ब ना गिरा पाए। मगर ये बात हिस्टोरिकली प्रूवन है, इसके बारे में आपको बहुत से डॉक्यूमेंट्स मिल जाएंगे। बाद में यूएसए को पता लगा नाइनटीन नाइन्टीज़ के अंत में कि pakistan ने चुपचाप ना नाइनटीन एटी नाइन में चाइना की हेल्प से, उसके अलावा कुछ और कंट्रीज़ की हेल्प से जो एफ सिक्सटीन है इसको मॉडिफाई कर दिया था बिना यूएसए को बताए, और इसको कैपेबल बना दिया न्यूक्लियर स्ट्राइक्स के। तो pakistan के जो एफ सिक्सटीन है ये आज के समय न्यूक्लियर स्ट्राइक्स भी कर सकते हैं। और अजीब बात देखिए, यूएसए को इसके बारे में पता लगा, इन्होंने pakistan को बिल्कुल एक फॉर्मेलिटी के हिसाब से डांट लगाई और फिर एक्ट किया कि जैसे कुछ हुआ ही नहीं है। तो लिटरली आप कह सकते हैं कल को अगर pakistan इंडिया पे न्यूक्लियर स्ट्राइक्स गिरता है तो उसमें कहीं ना कहीं यूएसए का भी रोल होगा। तो ये सब चीज़ें इन द पास्ट हो चुकी हैं, तब भी यूएसए ने जो ये 450 मिलियन डॉलर का अपग्रेडेशन ये अलाउ कर दिया pakistan एयरफोर्स के लिए, ये एक बहुत ही बड़ा चिंता का विषय है। और ये भी भूलिएगा मत कि इवन दो us कह रहा है कि हम कोई नया हथियार नहीं देंगे pakistan को, इलेक्ट्रॉनिक कॉम्बैट के मामले में us pakistan के एफ सिक्सटीन को और बेहतर बना देगा, जिससे कल को pakistan के एफ सिक्सटीन आसपास के fighter jet को, दुश्मन के fighter jet के जो रेडार्स हैं उनको जैम भी कर पाएंगे। तो क्लियरली यूएसए की तरफ से ये बहुत ही बड़ा एक स्टेप है। ये चाहे अपनी तरफ से इसको जितना डाउन प्ले करे, मगर इंडिया को क्लियरली अलर्ट रहना होगा, क्योंकि us कभी भी इंडिया पे दबाव डालने के लिए pakistan को सपोर्ट करने का जो इनका कार्ड है ये प्ले कर सकते हैं। हिस्टोरिकली इन्होंने किया है, इन द फ्यूचर भी कर सकते हैं। इसका मतलब मैं ये नहीं कहूँगा कि us हमको डिस्ट्रॉय करना चाहता है, us हमारा दुश्मन है, नहीं।
बेसिकली us को जब भी लगेगा कि इंडिया इनकी इतनी बात नहीं सुन रहा, जो इनकी स्ट्रेटजी है ग्रैंड जियोपॉलिटिकल स्ट्रेटजी, उसके हिसाब से इंडिया नहीं चल रहा, तो अचानक से आप देखोगे us का जो pakistan प्रेम है ये बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा और इस केस में भी यही हुआ है। Now finally यहाँ पे मैं आपसे एक क्वेश्चन पूछूंगा। क्वेश्चन यहाँ पर यह है, बहुत ईजी क्वेश्चन है। इस क्वेश्चन के बारे में मैं काफ़ी बार बात कर चुका हूँ पुरानी वीडियो में, तो अगर आप वीडियोस रेगुलरली देखते हैं तो इसका आंसर आप आराम से कर सकते हैं। क्वेश्चन ये है कि ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम आजकल काफ़ी न्यूज़ में है। आपको बताना है कि हर साल ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम कौन सा देश होस्ट करता है। पीएम मोदी ने भी रिसेंटली यहाँ पर भाषण दिया है। यह है यहाँ पे आपकी ऑप्शन रशिया, इंडिया, चाइना या फिर पोलैंड। कमेंट सेक्शन में मैं चाहता हूँ सब लोग आंसर करो, मुझे बताओ कि आप लोग बेसिक समझते हो, आप लोग काफ़ी कुछ सीख चुके हो। Show me the proof of it. Comment section में सब लोग यहाँ पे आंसर करो कि लगातार हर साल ईस्टर्न इकोनॉमिक फोरम कौन सा देश होस्ट करता है। और हाँ, फाइनली आप सब लोगों के लिए एक इंपॉर्टेंट मैसेज, आने वाले कुछ दिनों के लिए Unacademy की स्पेशल 20% सेल हो चुकी है एक्टिव। यूजुअली आप देखोगे कोई भी कोर्स Unacademy का उस पर 10% डिस्काउंट होता है। आने वाले कुछ दिन तक ये डिस्काउंट 20% रहेगा। तो कमेंट सेक्शन में जाओ, किसी भी एग्जाम के लिए आप प्रिपेयर कर रहे हैं, let's say आप प्रिपेयर कर रहे हैं फॉर यूपीएससी, तो क्लिक करिए यूपीएससी पर और आपके सामने खुल जाएगा ये पेज और यहाँ पे आप यूपीएससी एग्जाम के कोर्सेज परचेज कर सकते हैं। फ्लैट 20% डिस्काउंट आपको मिलेगा for a limited time period. यहाँ पे कोड डालिए PD10 और आप देखोगे प्राइसेस बहुत ज़्यादा गिरना यहाँ पे स्टार्ट हो जाएंगे। So you can save a lot of money, but ये ऑफर सिर्फ लिमिटेड टाइम के लिए है। कुछ समय के बाद वापस 10% डिस्काउंट शुरू हो जाएगा। तो अगर आप कोई कोर्सेज परचेज करना चाहते हैं by Unacademy, now is the right time to do it. So इसी नोट के साथ ये है वीडियो का अंत। Thank you for listening and as always God bless you all.